हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ भिंडी की एक ऐसी नई और अनोखी सब्ज़ी की रेसिपी जो शायद ही आपने कहीं देखी होंगी। इतना नया तरीका है और बनाने में बहुत ही आसान है, दस मिनट में झटपट बनकर रेडी हो जाता है। भिंडी तो आपने कई बार बनाई होंगी, लेकिन इस बार आप मेरे तरीके से bhindi ki sabji ज़रूर बना के देखिएगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम 250 ग्राम जो है तो भिंडी लेंगे। जो भिंडी होती है ना एकदम सॉफ्ट वाली लेने हैं, जिसे कौली भिंडी कहते हैं ना, वो लेना है। और उसके डंठल आगे के और पीछे काट लेंगे और एक भिंडी के हम दो हिस्से कर लेंगे। बस इस तरीके से हमें कट करना और भिंडी को हमने सबसे पहले तो अच्छी तरीके से वॉश करके सुखा लिया था। अब हम क्या करेंगे, इसके साथ में हम एक अनियन लेंगे, एक से दो टोमेटो लेंगे, एक गांठा लहसुन का लेंगे। गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऑयल खूब सारा डालेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। तो भिंडी को हमने एक भिंडी के दो हिस्से कर लिए, टोमेटो को और अनियन के ऊपर के छिलटे निकाल लिए, एक लहसुन का गांठा ले लिया और इन सारी चीज़ों को सबसे पहले हमने अच्छे से वॉश करके सुखा लिया। अब एकदम जो भिंडी जो है तो गरम गरम ऑयल में हमें डालना है। तो जो हमने ऑयल रखा था ना तो काफ़ी गरम था, तो गरम गरम ऑयल में हम दो टमाटर, एक प्याज, कटी हुई भिंडी और एक लहसुन का गांठा डालेंगे। तो जो टमाटर है वो हम निकाल लेंगे, उसके ऊपर का जो छिलका होता है वो निकल जाए ना तो हमें टमाटर, लहसुन और जो प्याज होती है वो हमें निकाल कर अलग रख देना है। बहुत ही जल्दी जो है तो टोमेटो की स्किन निकल जाती है तीन से चार मिनट में। तो हमें इसके साथ में ये सारी चीज़ें हम निकाल कर रेडी कर लेंगे ताकि हम इसका एक पेस्ट बना सकें। अब जो भिंडी है ना तो भिंडी को हम अच्छी तरीके से पकने देंगे। भिंडी को हमें इतना क्रिस्पी करना है कि इसके अंदर का जितना भी चिक, चिकनाहट हो वो सारा निकल जाना। लगभग पंद्रह से सत्रह मिनट हमने भिंडी को पकाया और ये एकदम क्रिस्पी हो चुकी थी। भले ही इसका कलर चेंज नहीं हुआ लेकिन एकदम क्रिस्पी हो चुकी थी। इसके अंदर का जितना भी मॉइस्चर है वो सारा पक चुका था। तो अब भिंडी हम निकाल लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। अब जो हमने टोमेटो लहसुन को यहाँ पर फ्राई करके रखा है ना, एक उसे एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और वन टीस्पून उसमें हम जो है तो ज़ीरा डालेंगे, वन टेबल स्पून इसमें वाटर डालेंगे, उसे दरदरा पीस लेंगे। मिक्सी में हमें पीसना है, बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना, उसे भी निकालेंगे। अब जो भिंडी हमने एकदम क्रिस्पी फ्राई करके रखी है ना, उसे भी मिक्सी के जार में डालेंगे और उसे पीस लेंगे। अगर ऐसे भिंडी पीसे ना जाए तो इसमें वन टेबल स्पून आप वाटर डालकर भी पीस सकते हो। तो देखिएगा इस भिंडी अच्छी तरीके से पीसे जा चुकी है, तो एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना, बस इस तरीके की। और ऐसे तो भिंडी एकदम फाइन पेस्ट बनती भी नहीं क्योंकि बहुत अंदर से चिपचिपी होती है। तो बस इस तरीके की चॉपिंग जैसी भिंडी होती है, जैसे हम चॉप करते हैं ना उस तरीके की हो जाती है भिंडी। अब भिंडी को साइड में रखना है, गैस ऑन करना है, गैस पर एक पैन रखेंगे, उसमें एक कप हमें पानी लेना है और इसमें डालेंगे वन टीस्पून ज़ीरा।
हाफ़ टी स्पून जो है तो अजवाइन डालें। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। फिर वन टीस्पून जो है तो लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर आप आपके हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके पास में थोड़ी तीखी हो लाल मिर्च पाउडर तो थोड़ा कम डालें या फीकी हो तो वन टीस्पून हम डालेंगे। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अब इस वाटर में जो है तो अच्छे तरीके से बॉईल आने देंगे। ध्यान देने वाली बात, फिर जितना हमने वाटर लिया है ना जिस कप से, उतना ही हम बेसन लेंगे। जितना हमने वाटर लिया उतना बेसन लेंगे और फिर इसे मिक्स करेंगे। फिर हाफ़ कप और भी बेसन लेंगे। लगभग एक कप बेस, एक कप पानी में हम डेढ़ कप बेसन लेंगे और इसे अच्छी तरीके से पहले तो स्पैचुला से मिक्स करेंगे और फिर इसमें गांठें हो जाती है तो फिर हम क्या करेंगे, एक हैंड विप्स लेंगे, उससे मिक्स करेंगे। मिक्स करते करते एकदम एक सा बना लेना है। फिर जो हमने भिंडी को पीस करके रखा है ना तो वो डाल देंगे। तो भिंडी काफ़ी चिपचिपी रहती है तो बेसन को और भिंडी को मिक्स करने के लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। तो गैस की फ्लेम एकदम स्लो कर दे और जो हमारे पास में स्पैचुला है ना तो उससे अच्छे तरीके से हम भिंडी को मिक्स कर लेंगे। दोनों को बहुत ही अच्छे तरीके से हमें मिक्स करना है ताकि भिंडी और बेसन अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। लगभग सात से आठ मिनट हमें मिक्स करने के लिए लगेंगे और गैस की फ्लेम है तो हमें बंद कर देना और फिर अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अब हम एक प्लेट लेंगे, इसे ऑयलिंग कर लेंगे, यानी ऑयल से ऑयल लगा लेंगे प्लेट को ताकि हम इसके अंदर ये भिंडी का और बेसन का मिक्सचर डालें और जब निकालें तो अच्छे से निकल जाए नीचे से जो है तो प्लेट को चिपके ना। बस इस स्पैचुला से अच्छे तरीके से इसे प्लेट पर फैला देना है ताकि ये अच्छे तरीके से ठंडा भी हो जाए और जो है तो इसके हम पीसेस बहुत अच्छे निकले। तो स्पैचुला का हमें क्या करना है, थोड़ा सा पानी लगाना है या तो फिर ऑयल लगाना है ताकि जो ये भिंडी की वजह से चिपचिपा हो रहा है ना तो बिल्कुल भी चिपचिपा ना हो। हम पानी लगा के करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे तरीके से एकदम चिकना जो है तो इसके पीसेस निकल के रेडी होंगे। अब इसे आधे से एक घंटे ऐसे ही ठंडा होने के लिए रख देंगे और आधे से एक घंटे के बाद में इस तरीके से हम कट दे देंगे। तो हम यहाँ पर बस जब के जब ही कट दे रहे हैं, आप इसे आधे से एक घंटा रखेंगे तो एकदम इसके जो पीसेस है बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं निकलेंगे, अच्छे निकलेंगे। अभी ये गरम गरम ही है, हम निकाल रहे थे तो थोड़े चिपचिपे हैं। ठंडा करने के बाद में बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं निकलेंगे, बहुत ही अच्छे निकल के रेडी होंगे। इस तरीके से हम पीसेस निकाल लेंगे, लेकिन ठंडा होने के बाद ये बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं निकलेंगे। तो ये देखिएगा इस कितने अच्छे पीसेस निकल कर रेडी हुए। अब हम क्या करेंगे, जिसमें हमने भिंडी फ्राई की है ना, वही कढ़ाई लेंगे, उसमें थ्री टेबल स्पून ऑयल डालेंगे, गैस का फ्लेम फुल रखेंगे और जो हमने प्याज, लहसुन और टमाटो को पीस कर रखा है ना, वो मसाला इसमें डालेंगे। तो थोड़ा हमें मसाला दरदरा रखना है, हमने एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाया है इसका, दरदरा सा पेस्ट बनाया और इसे अच्छे तरीके से जो है तो जब तक ये ऑयल रिलीज़ नहीं कर देता मसाला, तब तक हमें भूनना है। तो देखिएगा यहाँ पर सात से आठ मिनट हो चुके थे और हमने इसकी बहुत ही अच्छे तरीके से भुनाई की है। तब ये जो मसाले ने तो ऑयल छोड़ दिया है। इस तरीके से इतना मसाला भुने, इतना मसाला भुने जाने तक हमें देख जो है तो पकाना देखिए पूरा ऑयल सेपरेट हो चुका है इसका। बस अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा वाटर डालेंगे। वाटर डालने के बाद में वन टीस्पून जो है तो लाल मिर्च पाउडर डालेंगे।
वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। समार डालेंगे, यानी धनिया पत्ता डालेंगे two table spoon one teaspoon जो है तो आमचूर पाउडर डालेंगे। आमचूर पाउडर ना तो दही भी इस्तेमाल कर सकते हो और दही पसंद ना हो तो आप एक लेमन का जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से हमें मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इसे अच्छे तरीके से हम भूनेंगे ताकि जो है तो इसमें बिल्कुल भी कच्चापन ना रहे। इस तरीके से हमें भूनना है जब तक ये ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। तो यहाँ पर फिर आप अच्छे तरीके से भून चुका है। अब यहाँ पर हम आधा गिलास पानी डालेंगे। तो आपको जितना भी ग्रेवी वाला ये सब्ज़ी चाहिए ना तो आप उतना इसमें पानी डाल सकते हैं। और अगर आपको एकदम सूखा चाहिए तो आप पानी बिल्कुल दो, वन से टू टेबल स्पून डालें और फिर जो हमने बेसन और भिंडी की बड़ी बनाई है वो इसमें डाल देंगे। तो हम, हमें थोड़ा सा ग्रेवी वाला चाहिए था तो हमने आधा गिलास पानी डाला। पानी डालने के बाद में इसमें बॉईल आने देंगे और बॉईल आने के बाद में फिर जो है तो हमने ये भिंडी के इस तरीके से जो पीसेस बना के रखे वो एक एक करके डालेंगे। बस यहाँ पर ध्यान देने वाली बात कि जैसे ठंडे ग्रेवी में नहीं डालना, एकदम जो ग्रेवी पक जाए, बॉईल आ जाए उसके बाद में डालना और धीरे धीरे इसे मिक्स करना, एकदम से इसे मिक्स नहीं करना, ये बहुत ज़्यादा नाजुक होती है तो टूटने का डर होता है। और इसे चार से पाँच मिनट हम पकाएंगे। टोटली हमने जो है तो भिंडी को भी फ्राई करके यूज़ किया है और बेसन को भी अच्छे तरीके से पकाया, तो सिर्फ पाँच से सात मिनट पकाएंगे, ज़्यादा पकाएंगे तो ये जो भिंडी वाली बड़ी है वो यहीं पर टूट जाएंगी। अब एक सर्विंग डिश लेंगे, इसमें सर्व करेंगे। यकीन मानिए गाइस, आप मटन खाते होंगे, फ़िश खाते होंगे, चिकन खाते होंगे, इन सबको ये जो डिश है पीछे छोड़ देंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब बनकर रेडी होती है। तो यहाँ पर हमारे जो है तो भिंडी की यूनिक और नई सब्ज़ी रेडी है। तो I hope guys आपको ये सुपर डिलीशियस bhindi ki sabji की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ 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 लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर अमेजिंग सी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।